फाल्गुनी, ये बताओ, तुम अपने आसपास बहुत सी चीज़ों को देखती, जैसे चिड़िया आसमान में उड़ रही हो या घोड़ा तांगे को खींच रहा हो, तमाम गाड़ियाँ चलती हैं तो तुमने उसमें कोई चीज़ देखी है खास बात?
हाँ।
चीज़ों को चलाने के लिए बल का प्रयोग करना पड़ता है, यानी ताकत लगानी पड़ती है।
जी। जी।
घोड़ा जो है ताकत लगा के तांगे को खींचता है, चिड़िया अपने परों को चला के आसमान में उड़ती है। तो बल हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। बिना बल के हम कोई भी कार्य नहीं कर सकते हैं। जैसे ये गेंद यहाँ आपको दिखाई पड़ रही है, ये बिल्कुल स्थिर अवस्था में रखी हुई है, यानी रुकी हुई है। इसको जरा धीरे से आप धक्का मारिए। इस गेंद को आपने धक्का मारा यहाँ से और यहाँ आके मैंने इसको रोक लिया। छोटा सा प्रयोग है। इससे आपको कुछ जानकारी ये हुई कि स्थिर अवस्था में यदि कोई वस्तु है तो उसको बल लगा के गतिमान बनाया जा सकता है।
जी।
यानी यदि कोई चीज़ रुकी हुई है, उस पर बल लगाया जाए तो उसमें गति उत्पन्न हो जाती है। एक चीज़ और देखी आपने कि जब ये गेंद गतिमान थी तो मैंने इसको इस हाथ से रोक रोक के स्थिर अवस्था में फिर से ले आए। इसका क्या मतलब हुआ कि यदि कोई गेंद गतिमान है या कोई भी वस्तु गतिमान है तो उसको बल लगा के रोका जा सकता है।
रोकना।
अब इसको फिर से आप धक्का दीजिए। एक छोटा सा प्रयोग यह हुआ। इस प्रयोग से क्या निष्कर्ष हम निकाल सकते हैं?
इससे हम ये निकाल सकते हैं कि जब गेंद आई तो हमने इसे फिर से धकेल दिया।
हाँ आपने इस गेंद को स्थिर अवस्था से ढकेल के गतिमान किया, लेकिन मैंने क्या किया, इस गेंद को एक दूसरी दिशा में गतिमान कर दिया, यानी इसकी दिशा बदल दी।
वापस फेंक जी।
इस प्रकार हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि यदि गतिमान वस्तु है और उसमें बल लगाया जाए तो उसकी दिशा बदली जा सकती है।
हम्म, बदल
तो दो बातें निकल के आई कि स्थिर वस्तु में बल लगा के गति उत्पन्न की जा सकती है और गतिशील वस्तु में बल लगाकर उसको रोका जा सकता है।
लग गए। जी।
इसके अलावा एक निष्कर्ष यह भी निकला कि गतिशील वस्तु यदि है तो बल लगाकर उसकी दिशा हम बदल सकते हैं। एक छोटा सा प्रयोग और करते हैं। हमारे पास यहाँ पे थोड़ा सा आटा है। इस आटे का एक टुकड़ा आप लीजिए, मैं भी लेता हूँ। इसकी एक गोली बनाते हैं। हाँ बढ़िया सा गोला बनाइएगा। गोली बन गई। अब इसको ज़ोर से दबाना है, जितना दबा सकते हैं।
अब ये गोली है?
हाँ।
अभी भी गोली है। अब इसका आकार बदल गया है।
बदल गया है।
पहले तो यह गोल थी, लेकिन अब ये चपटी हो गई है।
हाँ। हम्म।
ये आटा आपको कैसा लग रहा है? नरम नरम लग रहा है? मुलायम?
हाँ।
मुलायम आटे को गोली बनाई, फिर उसको हमने बल लगा करके चपटा कर दिया। तो इससे क्या निष्कर्ष निकलता है?
कि अगर इसे दबाएँगे तो ये चपटी हो जाएगी।
हम्म। हाँ यदि कोई नरम वस्तु है तो उसको दबाकर या बल लगाकर उसके आकार में परिवर्तन किया जा सकता है। पहले तो था गतिशील वस्तु को रोका जा सकता है या गतिशील किया जा सकता है।
हाँ।
इसके अलावा वस्तु यदि नर्म है या मुलायम है तो उसको बल लगा के उसका आकार बदला जा सकता है।
तो चपटा बनाया जा सकता
चपटा ही नहीं, किसी भी आकार में कर सकते हैं। इस चीज़ का प्रयोग करने कर, कहीं हम लोग जीवन में भी करते हैं।
हाँ।
कहाँ करते हैं?
रोटियाँ बेलने में।
हाँ बिल्कुल सही। रोटी बनाने के लिए आटे की लोई लेकर उसको उपयुक्त दिशा में बल लगा के उसको रोटी बना दी जाती है।
हम्म,
इसके अलावा जो कुम्हार होता है, मिट्टी से बर्तन बना लेता है, गीली मिट्टी को मुलायम होती है और हम लोग पेस्ट की ट्यूब से दबाकर पेस्ट निकाल लेते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
तो इस प्रकार निष्कर्ष ये निकला कि नरम वस्तु को या मुलायम वस्तु को बल लगाकर आकार में बना सकते हैं।
वस्तु को किसी किसी भी आकार में हम बना सकते हैं।
अब एक छोटा प्रयोग और करेंगे हम लोग। यहाँ पर एक थोड़ा भार है हमारे पास ईंट के रूप में।
जी।
इसको उठाएँ, एक हाथ से उठाएँ और दूसरे हाथ से अपनी मांसपेशी को छू कर देखें। यहाँ पर कुछ महसूस हो रहा है?
हाँ।
क्या महसूस हो रहा है?
हमारी ये वाली हड्डी ऊपर उठ गई है।
हड्डी नहीं, ये मांसपेशी है जो कड़ी हो गई है और फूल गई है है ना? बल लगाना पड़ रहा है इसको उठाने में।
हाँ।
यहाँ मांसपेशी फूल गई है तो इसका मतलब इसको उठाने में पेशीय बल का हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं।
हाँ। इस्तेमाल कर रहे हैं।
तो एक बल हो गया पेशीय बल।
पेशीय बल।
पेशीय बल का कहीं और भी इस्तेमाल होता है?
हाँ।
कहाँ होता है?
किसी भारी चीज़ को उठाने में।
हाँ,
और
जब घोड़ा तांगे को खींचता है तो पेशी बल का प्रयोग करता है, या बैल जो है हल जोतता है, जब हल खींचता है तो पेशी बल का प्रयोग करता है।
हाँ। हाँ। जी।
क्या बल को किसी और रूप में भी लगाया जा सकता है?
हाँ।
कैसे? एक छोटा प्रयोग करते हैं हम लोग। ये एक सींक है हमारे पास, इसमें तागा बाँध लें हम लोग, एक धनुष बनाएँगे।
जी।
धनुष खेलना तुम्हें अच्छा लगता है?
हाँ।
धनुष खेला भी होगा, मेले से खरीदा होगा।
हम्म।
ये एक छोटा सा धनुष बन गया।
ये इसको तीर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम्म।
अब इसकी तागे में इस तीर को फंसा के इस अवस्था में ले आए।
हम्म।
अब यदि इसको छोड़ दें तो क्या होगा?
ये धनुष उड़ने लगे।
तीर जो है हवा में चला जाएगा, है ना?
हाँ।
तो ऐसा कैसे होता है? हमारे, हमारी जो पेशीय ऊर्जा है, पेशीय बल है, वो जब हम इसकी कमान को खींचते हैं तो इसके धनुष के तनाव में संचित हो जाती है है ना?
हम्म। हम्म। अच्छा।
जो वो, जो धनुष में तनाव संचित हो गया, ऊर्जा संचित हो गई, वो इस तीर को हवा में उछाल देती है।
हम्म।
तो इस प्रकार वो हम लोग अपने बल को रूपांतरित करके अलग अलग तरीके से यूज़ करते हैं।
जी।
जैसे चाबी भरने वाला खिलौना होता है, उसमें चाबी भर दी गई, फिर वो अपना चलने लगता है।
हम्म। जी।
तो हमारे पेशी ऊर्जा जो होती है, वो चाबी में जो उसमें कमान एक होती है, कमानी, उसमें ऊर्जा संचित हो जाती है।
हाँ। हाँ। जी।
इस तरह वो चलती रहती है।
चलने लगती है।
घड़ी की चाबी भरते हैं, घड़ी चलती रहती है।
हम्म।
इस प्रकार हम लोग अपने बल का अलग अलग तरीके से इस्तेमाल करते हैं।
इस्तेमाल कर।
बल और भी कई प्रकार के होते हैं क्या? हमारे पास तुमने चुंबक तो देखा ही होगा।
हाँ।
हमारे पास भी कुछ चुंबक हैं। एक ये चुंबक है और ये ये चुंबक है। चुंबक क्या करता है?
लोहे वाली चीज़ों को चिपकाता है।
लोहे की चीज़ों को चिपका लेता है।
हम्म।
तो चुंबक भी एक बल ही तो प्रयोग करता है। तो इसके जो ये बल प्रयोग करता है, उसे हम कहते हैं चुंबकीय बल।
चुंबकीय बल।
चुंबकीय बल है। चुंबकीय बल इसमें भी दो प्रकार के बल होते हैं।
हम्म।
लोहे के लिए तो एक ही बल है, चुंबकीय बल, लेकिन अब इसको आप इस तरह से दोनों चुंबक पास लाइए, लाने की कोशिश करें।
जी।
आ रहे हैं?
नहीं।
नहीं आ पा रहे हैं ना? ये दोनों सिरे एक दूसरे को, एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, एक दूसरे को आकर्षित नहीं कर रहे हैं।
हाँ।
यदि इनको एक तरफ़ कर दिया जाए, पलट दिया जाए सिरा तो ये आपस में चिपक जाते हैं।
जी।
तो इसमें चुंबक के एक तरफ़ तो आकर्षण बल है और एक तरफ़ प्रतिकर्षण बल है।
हाँ। जी।
जो सिरे आपस में एक दूसरे को खींचते हैं, उसमें आकर्षण बल लगता है और इस तरह से प्रतिकर्षण बल लगता है।
हाँ। जी। हम्म।
ऐसा इसलिए होता है कि चुंबक में दो सिरे होते हैं, एक उत्तरी ध्रुव और एक दक्षिणी ध्रुव।
उत्तरी ध्रुव और दक्षिण।
इसमें भी उत्तरी ध्रुव, इसमें भी दक्षिणी ध्रुव है।
हम्म।
जब उत्तरी ध्रुव उत्तरी ध्रुव के सामने आएगा तो एक दूसरे को दूर फेंकेगा, यानी प्रतिकर्षण बल लगेगा।
हम्म। हम्म।
और उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव जब सामने होंगे तो एक दूसरे को चिपका लेंगे या खींच लेंगे, आकर्षण बल लगेगा।
तो चिपका लेंगे।
इस तरह का चुंबक में दो ध्रुव होते हैं और उसमें चुंबकीय बल होता है।
हम्म।
यहाँ हमारे पास कुछ कागज़ के टुकड़े हैं, दिख रहे हैं आपको?
जी।
अब इसमें कंघी है प्लास्टिक की, इसको बालों में रगड़ें
हम्म। हम्म।
ये देखिए, खींच रहा है, आकर्षित कर रहा है ना ये।
हाँ। हाँ।
आकर्षण बल तो है, लेकिन इसका एक नाम है। इस बल का क्या नाम है? ये देखो, चिपका लिया इसने कागज़ को, चिपका रहा है ना।
हाँ। हाँ।
इसको विद्युतीय बल कहा जाता है।
विद्युतीय बल।
हाँ, ये विशेष परिस्थितियों में पैदा होता है और इसे विद्युतीय बल कहते हैं। तो बल कौन कौन से हो गए?
विद्युतीय बल और चुंबकीय बल, पेशीय बल।
विद्युतीय बल, चुंबकीय बल, पेशीय बल। इसके अतिरिक्त एक और प्रकार है जि, जिसको आप लोगों ने अक्सर देखा होगा आपने, लेकिन शायद उसके बारे में जानती ना हो।
हम्म। हम्म।
इस गेंद को यदि ऊपर उछालेंगे तो क्या होगा?
ये आसमान, ये मतलब ऊपर की तरफ़ जाएगी।
हम्म लेकिन लौट आएगी।
हम्म।
इसको ऊपर उछालेंगे तो हमेशा ये धरती की तरफ़ ही लौट के आएगी।
हम्म। हाँ।
ऐसा क्यों होता है?
क्योंकि
क्योंकि जो धरती है अपनी अपनी पृथ्वी है, ये सभी चीजों को अपनी ओर आकर्षित करती है।
हाँ।
इस बल को हम क्या कहते हैं? गुरुत्व बल।
गुरुत्व बल।
हम्म सर आइजैक न्यूटन एक थे वैज्ञानिक, उन्होंने यह पता लगाया था कि धरती में गुरुत्व बल होता है जो सभी चीजों को अपनी ओर आकर्षित करता है।
अच्छा। आकर्षित।
अब तुम ये सोच रही होगी कि पक्षी कैसे हवा में उड़ जाते हैं, वो क्यों नहीं गिरते हैं, है ना?
हाँ। हाँ।
तो इसका कारण यह है कि जैसे तुमने देखा होगा कि तैराक पानी में तैरते हैं, अपने हाथ चला के और पैर चला के वो पानी को धकेल धकेल के उस पर तैरते रहते हैं और डूबते नहीं हैं।
जी। हाँ। हाँ।
इसी तरह हमारे चारों तरफ क्या है?
हवा है।
हवा है।
हाँ।
हवा को पक्षी क्या करते हैं? अपने परों से धकेलते हैं।
धकेल धकेलते हैं।
तुमने देखा होगा पक्षी जब चलते हैं तो हवा को धकेलते हैं।
हाँ। हाँ।
इस तरह से वो उड़ते रहते हैं हवा में।
अच्छा।
हम लोगों को अपने जीवन में कार्य करने के लिए किस चीज की आवश्यकता होती है?
हवा
हवा की कार्य करने के लिए हाँ ताकत चाहिए ना, ऊर्जा चाहिए।
कार्य करने के लिए हमें ताकत भी चाहिए। हम्म।
ऊर्जा हमें कहाँ से मिलती है? तो हम जो भोजन करते हैं उसमें रासायनिक ऊर्जा होती है जो पेशी ऊर्जा के रूप में हमारे शरीर में एकत्रित हो जाता है।
हाँ।
अच्छा, गाड़ियों को चलने के लिए ऊर्जा कहाँ से मिलती है?
बैटरी से।
बैटरी से मिलती है, पेट्रोल से मिलती है, डीजल से मिलती है, है ना?
हम्म। हम्म।
पेट्रोल डीजल कहाँ से आता है?
ज़मीन के नीचे से।
हाँ, जमीन के अंदर एकत्रित रहता है। कोयला भी जमीन के अंदर रहता है।
हाँ।
अच्छा, जमीन के अंदर ये चीजें कहाँ से आई? करोड़ों साल से क्या होता है, जो जंगल थे, वनस्पतियां थी, वो दब गई मिट्टी में और पेट्रोल डीजल में परिवर्तित हो गई।
हाँ। अच्छा।
इस तरह हमारे जीवन में ऊर्जा बहुत महत्वपूर्ण है, हमको पेड़ पौधों से और सूर्य से मिलती रहती है।
हाँ।
तो हमने जाना बल के बारे में, ऊर्जा के बारे में।
ऊर्जा के बारे में।
बल कितने प्रकार के हुए?
हम्म।
पेशीय बल और
जी। और चुंबकीय बल, विद्युतीय बल, गुरुत्व।
चुंबकीय बल, विद्युतीय बल और गुरुत्व बल।